Hello guys, welcome once again. स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। होपफुली आप सब बढ़िया होंगे। तो यूके की गवर्नमेंट चेंज हो चुकी है। इलेक्शन के बाद जो कंजर्वेटिव पार्टी थी उनकी बहुत बुरी तरह हार हुई और जो लेबर पार्टी है उन वो अब यूके में आ चुकी है। तो नई गवर्नमेंट के साथ काफ़ी नई होप्स थी लोगों को कि काफ़ी जो रूल्स हैं वो चेंज होने वाले हैं। तो आने वाले टाइम में क्या देखने के लिए मिलेगा, क्या ये गवर्नमेंट immigration फ्रेंडली रहेगी, क्या जो लोग वेट कर रहे हैं रूल चेंज होने के लिए क्या उनको कोई फ़ायदा होने वाला है, तो इन सबको डिस्कस आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो कौन सी पॉलिसीज इन फ्यूचर रहेंगी immigration को लेके इस गवर्नमेंट की, यही इस वीडियो का मेन कंसर्न है। तो अगर आप इस टॉपिक में इंटरेस्टेड है तो आप ये वीडियो देख सकते हो टिल द एंड. एंड अगर आप यूके में आने वाले हो तो ये वीडियो डेफिनेटली आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहने वाली है। तो उससे पहले अगर आप मेरे चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो मेरा नाम है गुरप्रीत, आप देख रहे हैं You Me and England's life. And अगर आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो for more informative video specially about UK life and UK visa. Do subscribe guys and don't forget to press bell icon ताकि आपको आने वाली सारी मेरी वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो डायरेक्टली स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो इस गवर्नमेंट ने, लेबर पार्टी ने अपनी जो क्लियरली पॉलिसीज होने वाली है वो मेंशन करी है। तो सबसे पहले बात करते हैं उन पॉलिसीज की जो इनलीगल लोग यहाँ पे आते हैं। तो फर्स्ट उनकी बात करी गई है जो स्मॉल बोट से लोग यहाँ पे आते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा लोग ईयू कंट्री से बोट्स को यूज़ करके यूके में मूव करते हैं एंड ये एक बड़ी प्रॉब्लम है। पार्टी का इस बात पे क्या टेक है? The Labour Party has said it wants to spend money currently earmarked for Rwanda scheme on enforcement activity instead. It would establish a new border security command to prosecute gang operating small boats routes and enhance security cooperation with EU. In addition, Labour want to enhance policy to search people instead of being involved in people smuggling and enact new powers to monitor their financial account. तो लेबर पार्टी का बोलना ये है कि रिवांडा स्कीम इन्वेस्ट करने की जगह पे जो लेबर पार्टी है वो यहाँ पे जो बॉर्डर सिक्योरिटी है उसे ज़्यादा टाइट करेंगे। उसके अलावा जो भी लोग इन सारी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होते हैं, स्पेशली लोगों को स्मगल की एक्टिविटीज़ में, उनको पकड़ा जाएगा, पुलिस को उनको पकड़ने के लिए बोला जाएगा और से आते हैं यूरोपियन यूनियन कंट्री से आते हैं वो शायद डील करेंगे यूरोपियन कंट्रीज के साथ ताकि उन लोगों को वहीं पे वापस भेजा जाए। बाद जो सेकंड मेन थिंग थी रिवांडा पॉलिसी, तो कंजर्वेटिव पार्टी में Rwanda policy and Rwanda act को एक्टिवेट कर दिया था कुछ लास्ट कुछ मंथ में। पर अब जो लेबर पार्टी का इस पे क्या टेक है, लेबर से they would cancel the policy. However in December 2023 Labour were reportedly exploring where asylum claim could be pursued overseas with successful application able to live in UK. Previously, they have also said they want to sign return deal to EU लेबर का बोलना यह है कि वो रिवांडा पॉलिसी को बिल्कुल ही कैंसिल करने वाले पॉलिसी अब कैंसिल होगी, ये लेबर पार्टी का बोलना है। पर इसकी जगह पे उन्होंने बोला है कि वो एक्सप्लोर कर रहे हैं कि क्या ये लोग यूके में रह पाएंगे। उसके अलावा उन्होंने ये भी ऑफकोर्स मेंशन करा है कि जो लोग इलीगली यूरोपियन कंट्रीज से यहाँ पे आते हैं वो यूरोपियन कंट्रीज के साथ डील करेंगे ताकि उनको यूरोप द्वारा भेजा जा बात बात करते हैं असाइलम बैकलॉग की। तो यहाँ पे काफी ज्यादा ऐसे असाइलम के केस हैं जो पेंडिंग है, जिनका अभी तक रिजल्ट नहीं आता, लोगों के इंटरव्यू काफी लेट होती रहती है। तो असाइलम बैकलॉग बहुत ही बड़ा एक इशू है। तो लेबर पार्टी का क्या टेक है? तो लेबर पार्टी का बोलना है to clear the asylum backlog the Labour Party would create a new fast track return and enforcement unit with an additional 1000 staff to process claim. Keir Starmer has said that Labour would process asylum application from people who have arrived in UK since Illegal Migration Act enacted. Labour has previously proposed creating a temporary court which it said would enable legal challenges against removal to be heard quickly. Party का टेक जो यहाँ पे बैकलॉग है उनको लेके ये है कि वो फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाएंगे। उसके अलावा 1000 न्यू स्टाफ को भी यहाँ पे रखा जाएगा ताकि जो उनकी केस है वो जल्दी से जल्दी सॉल्व हो पाए। उस इससे पहले भी लेबर पार्टी ने यहाँ पे टेम्परेरी कोर्ट बनाने के लिए जो प्रपोजल था वो दिया था गवर्नमेंट को, जो कि खैर एक्सेप्ट नहीं हुआ था। पर आने वाले टाइम में हो सकता है कि यहाँ पे जितने भी असाइलम बैकलॉग है उनकी जो सुनवाई है वो जल्दी से जल्दी हो। बात बात करते हैं लीगल माइग्रेशन की। तो लीगल माइग्रेशन को लेके भी जो लेबर पार्टी है उन्होंने अपनी क्लियर जो पॉलिसीज होने वाली हैं आने वाले फ्यूचर में उनके बारे में बात करी है। तो फर्स्ट होती है नेट माइग्रेशन को लेके, जो कि बहुत बड़ा चैलेंज था यहाँ की गवर्नमेंट के लिए। जो प्रीवियस गवर्नमेंट थी उनका भी एक बड़ा कंसर्न था यहाँ पे नेट माइग्रेशन की कितने लोग बाहर से यहाँ पे मूव कर रहे हैं। तो लेबर पार्टी इसके साथ कैसे डील करेगी? The Labour Party has now set a specific target for net migration, but it would like be level to fall. Party का भी क्लियरली यहाँ पे बोलना ये है कि वो नेट माइग्रेशन को कम करेंगे, क्योंकि ये एक यूके का बिग इशू होने वाला है कि आने वाले टाइम में नेट माइग्रेशन को कम करने के लिए न्यू पॉलिसीज और भी नजर आए। तो इसके अलावा कुछ जो एरियाज है जो स्पेसिफिकली इस टाइम पे यूज करे जा रहे हैं उसके बारे में भी इनके अलग अलग टेक है। तो सबसे पहले बात करते हैं वर्क माइग्रेशन। तो यहाँ पे जो वर्क के लिए लोग आते हैं, तो, तो यहाँ पे इस टाइम पे स्किल्ड वर्कर वीजा जो है वो नेट माइग्रेशन में, जो वर्क माइग्रेशन में सबसे बड़ा पार्ट है। तो इसके बारे में लेबर पार्टी का क्या बोलना है? Labour say it would ask for Migration Advisory Committee to review the impact of raising the skilled worker salary threshold to 38,700, but the ban on care worker dependents would be retained. Under the Labour proposal, the Migration Advisory Committee would link the bodies sitting out industrial skill strategy, government department, employer in sector applying for high number of skilled worker visa would be required to draw up skill improvement plan And train UK based worker. The party has also said it would revoke sponsor license from employer which do not. Labour का बोलना ये है कि जो 38,700 सैलरी है उसके लिए मैक को रिव्यू करने के लिए बोला जा सकता है कि क्या इतनी सैलरी एक्चुअली सही है कि नहीं है। मैक इस पे क्या रिव्यू देगी ये आने वाला टाइम बताएगा, पर हो सकता है, एक होप है कि हो सकता है कि सैलरी कम हो। इसके यहाँ पे मेनली बात करी गई है हेल्थ केयर वर्कर में डिपेंडेंट्स की, जो कि स्टिल now बंद रहेंगे। लेबर पार्टी का ये बोलना है कि वो यहाँ पे डिपेंडेंट ओपन नहीं करने वाले। इसके अलावा जो यहाँ पे और लेबर का बड़ा टेक है नेट माइग्रेशन को कम करने के लिए, वो ये है कि यहाँ पे मोर स्किल्ड लोग यहाँ पे आए जो कि एक पर्टिकुलर फील्ड में आते हैं, तो उनकी जो स्किल्ड है वो प्रॉपर होनी चाहिए। इसके लिए वो क्या करेंगे वो तो आने वाले टाइम ही बताएगा, पर हो सकता है कि कुछ जो चेंजेस है वो देखने के लिए मिले। तो यहाँ पे बात करी जा रही है लेबर की तरफ से कि जिन फील्ड्स में ज़्यादा लोग आ रहे हैं उनके बारे में रिव्यू करा जाए, यहाँ पे लोगों को स्किल्ड करा जाए उन फील्ड में स्पेसिफिकली, और जो कंपनीज हैं जो यहाँ पे लॉ ब्रीच करती हैं उनका जो लाइसेंस है वो रिवोक करने की बात भी करी जा रही है। तो आने वाले टाइम में क्या चेंजेस देखने के लिए मिलेंगे ये तो टाइम ही बताएगा, पर अगर सैलरी कम होती है तो ये एक पॉजिटिव साइड रहेगी। इसके बाद बात करी गई है student migration and the graduate route, जो एक बहुत बड़ा क्वेश्चन था लास्ट ईयर में कि क्या पीएसडब्ल्यू का टाइम है कम होगा कि नहीं होगा, पीएसडब्ल्यू कैंसिल होगा। तो लेबर पार्टी का इस पे क्या टेक है? The shadow home secretary Jackie Cooper has said that Labour will retain the ban on student family member. The party has not publicly commented on the review of graduate route. तो यहाँ पे जो क्लियरली है उन्होंने मेंशन करा है कि वो जो स्टूडेंट डिपेंडेंट है उसको वो अलाउ नहीं करेंगे, वो स्टिल उसको बंद रहने देंगे, पर जो ग्रेजुएट रूट है पीएसडब्ल्यू है उस पर उन्होंने कोई भी कमेंट नहीं करा है। तो इस बात पे उनका क्या टेक होगा क्लियरली कुछ भी मेंशन नहीं करा है, तो ये अभी कुछ भी हम बोल नहीं सकते कि यह सेम रहेगा कि शॉर्ट होगा, ये आने वाला टाइम ही बताएगा। इसके बाद बात करते हैं फैमिली इनकम थ्रेशोल्ड की। तो ये ये वीज़ा उन लोगों के लिए रहता है जहाँ ये उन लोगों के लिए न्यूज़ है जो अपनी फैमिली को यहाँ पे इनवाइट करते हैं, लाइक अपने स्पाउस को, यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ के सिटीजन होते हैं, जब वो अपने स्पाउस को इनवाइट करते हैं। तो एक बार फिर से मैं बोल दूँ, ये ये जो बात है या ये जो रिव्यू है उन लोगों के लिए बिल्कुल भी नहीं है जो नॉर्मली यहाँ पे डिपेंडेंट वीज़ा अप्लाई करते हैं। तो जैसे कि लास्ट करा गया था कि thirty eight thousand seven hundred जो अमाउंट है अपने स्पाउस को बुलाने के लिए चाहिए, लेकिन बाद में उसको ट्वेंटी नाइन कर दिया गया था, पर आने वाले ईयर में अगेन बोला गया था कि ये thirty eight thousand seven hundred हो जाएगा। तो अब जो लेबर है उनका बोलना है कि वो मैक को इस अमाउंट को रिव्यू करने के लिए बोलेंगे कि क्या इतना अमाउंट रिक्वायर्ड है अगर आपने अपने फैमिली मेम्बर को यहाँ पे इन्वाइट करना है, लाइक अपने स्पाउस को यहाँ पे इन्वाइट करना है। तो इसके बाद बात करी गई है immigration फीस की। तो immigration fees and health charges increase करे थे कंजर्वेटिव पार्टी में लास्ट ईयर पर। जो यहाँ पे लेबर पार्टी है उन्होंने इसके लिए क्लियरली कुछ भी मेंशन नहीं करा है कि वेदर वो ये सेम रखने वाले हैं, जैसे इंक्रीज करने वाले हैं, जैसे डिक्रीज करने वाले हैं, इस चीज़ के बारे में लेबर पार्टी ने बिल्कुल भी कुछ भी मेंशन नहीं करा। आज जो मेन होता है यूथ मोबिलिटी, जिसके की wallet time to time India के लिए ओपन होते रहते हैं एंड कुछ और कंट्रीज के लिए भी ये वीज़ा ओपन होता रहता है। तो तो यूथ मोबिलिटी वीज़ा में कोई भी चेंजेस लेबर पार्टी अभी नहीं करने वाली। टिल now labour party का यही बोलना है कि यूथ मोबिलिटी वीज़ा को वो रिमेन सेम रखने वाली। इंपॉर्टेंटली जो होता है exploitation of care worker, care workers के लिए जो मेन कंसर्न होता है उसमें बोला है कि Labour has said it would launch a full investigation into the treatment of migration care worker. More broadly, Labour would ban employer which breach employment law for sponsoring migration worker. तो जो यहाँ पे लोगों के साथ एक्सप्लोटेशन होता है केयर वर्कर्स के साथ, उसके लिए इन्वेस्टिगेशन की बात करी जा रही है। काफ़ी एम्प्लॉयर को बैन भी कर दिया जाएगा जो यहाँ पे ब्रीच करते हैं एम्प्लॉयमेंट लॉ को। तो केयर वर्कर्स के लिए यही बोलना है कि उनको जो केस में इन्वेस्टिगेशन की बात करी गई है एंड जो यहाँ पे एम्प्लॉयर होते हैं अगर वो ब्रीच करते हैं एम्प्लॉयमेंट लॉ तो उनका जो लाइसेंस है वो कैंसिल कर दिया जाएगा। मेनली टेक जो कि लेबर पार्टी लेने वाली है, ये उनके मैनिफेस्टो में बात उन्होंने क्लियरली मेंशन करी। जे कब इम्प्लीमेंट होगी, क्या चेंजेस होगा, ये तो आने वाला टाइम बताएगा, पर ये सारी चीज़ें उनके मैनिफेस्टो में ऑलरेडी मेंशन है। तो मेनली यही है कि डिपेंडेंट केयर के लिए अभी भी बंद रहेंगे, डिपेंडेंट स्टूडेंट वीज़ा के लिए अभी भी बंद रहेंगे। पीएसडब्ल्यू पे उन्होंने क्लियरली कुछ मेंशन नहीं करा है। हो सकता है कि आने वाले टाइम में पीएसडब्ल्यू कम हो या फिर सेम रहे, ये उन्होंने क्लियरली मेंशन नहीं करा है। और सैलरी को लेके रिव्यू करने के लिए बोला है मैक को, हो सकता है कि आने वाले टाइम में कुछ पॉजिटिव न्यूज़ मिले, हो सकता है कि जो सैलरी है वो कम हो। हम होप तो यही करते हैं, बाकी क्या मैक रिव्यू देता है ये आने वाला टाइम बताएगा। तो गाइस ये थी आज की वीडियो, होपफुली आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। अगर आपके लिए हेल्पफुल है तो आप मुझे सब्सक्राइब कर सकते हो for more informative videos like this. उसके अलावा आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो एंड आप मेरा फेसबुक का ग्रुप एंड पेज भी लाइक कर सकते हो एंड आप मेरा सेकंड यूट्यूब चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हो। इन सारी चीज़ों का जो लिंक है नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep subscribing, keep supporting, bye bye.